हाय दोस्तों, आज का विषय प्रतिशत है। एक महत्वपूर्ण नोट है, प्रतिशत को अंशों में परिवर्तित करके 50% से अधिक समस्याओं को हल किया जा सकता है, इसलिए अच्छी तरह से तैयारी करें। इसलिए प्रतिशत गणना के लिए सभी अंशों को याद रखें, इसलिए यह बहुत आसान होने जा रहा है। तो कुछ प्रतिशत और कुछ अंश मान हैं जो मैंने आपको दिए हैं, तो कृपया इस प्रतिशत को अंश रूपांतरण मानों में याद रखें। तो यह वास्तव में समस्याओं को हल करने के लिए आपके लिए उपयोगी होगा। ठीक है, इसलिए ये 1 से 2 से 1 से 15 तक याद रखें। इसलिए समस्याएं बहुत आसान होने जा रही हैं। बी के सी। तो ये कुछ उदाहरण हैं कि वास्तविक समस्याओं में उस प्रतिशत अंशों का उपयोग कैसे किया जाए। ठीक है, इसलिए 50% को 1 से 2 के रूप में लिखा जा सकता है और सीधे हम किसी भी प्रकार की गणना में उपयोग कर सकते हैं। और कुछ और उदाहरण हैं। ठीक है, इसलिए 60 का 50% 30 होने जा रहा है। तो इस एक महत्वपूर्ण नोट को याद रखें कि y का x प्रतिशत x के y प्रतिशत के समान है। तो एक उदाहरण है। चलिए समस्याओं का सामना करें। पहली समस्या यह है कि अगर फल विक्रेता के पास 420 सेब हैं और वह 40% सेब बेचता है, तो हमारे पास 60% सेब शेष हैं जिसका मूल्य 420 है। अब वह पूछता है कि कुल 100% कितना होगा। ठीक है, 60% 4 होते हैं, इसलिए 2100% होगा। समय 420 तक 7 बार ठीक किया जाएगा। दूसरे प्रश्न में 1 से 70 तक की संख्याओं में से कितने प्रतिशत 1 या 9 के अंतिम अंक होंगे, यह पूछा जा रहा है। जवाब 40 होगा, क्योंकि वर्तमान में उत्तर 6169 1911192129 है, जिसके इकाई अंकों में 1 या 9 अंक 1 से 70 तक हैं, इसलिए कुल संख्या से 14 17200 तक 7014 कितना है? इसलिए आवश्यक प्रतिशत 20% होने जा रहा है। तो 20% संख्याएं हैं जिनके यूनिट अंकों में 1 या 9 1 से 70 तक हैं। बीकेसी। तो चलिए अगले सवाल पर आते हैं। दो संख्याओं में से एक संख्या 10% और दूसरी संख्या 1/3 से 25% अधिक है। पहली संख्या की दूसरी संख्या से कितनी प्रतिशत बढ़त है? तीसरी संख्या 100 है और चौथी संख्या 101 है। दूसरी संख्या 25% अधिक है और चौथी संख्या 10% अधिक है। जवाब क्या है? कार्ड नंबर 100 है और पहली संख्या 10% अधिक है, मतलब 110 और दूसरी संख्या तीसरी संख्या से 25% अधिक है।
तो वह यहाँ पूछ रहा है कि पहली संख्या का प्रतिशत क्या है, दूसरी संख्या से वह 110 से 125 से 100 में पूछ रहा है। इसलिए गणना के बाद हमें 88% अंक मिले हैं। यह हमारा जवाब ठीक होने जा रहा है। अगले सवाल पर आगे बढ़ें। एस आई बी की आय से 10% अधिक है। बी की आय ए की तुलना में कितने प्रतिशत कम है? तो बस याद रखें कि ए आय है और बी की आय है। परीक्षाओं में इस तरह के प्रश्न अक्सर पूछे जाते हैं। यदि हमारे पास इस तरह के प्रश्न हैं तो ए आ सकता है कि आय बी की आय से 10% अधिक है, तो प्रश्न के अंत में पूछने की तुलना में कम। इसलिए बस अंतर को याद रखें कि क्या हमारे पास कम है, हमें भाजक में अधिक मूल्य लेना है, उससे अधिक हो तो हमें लेना होगा। यदि भाजक में संख्या कम होती है तो हमें इसके लिए समाधान ढूंढना चाहिए। इस समस्या के लिए यदि आई बी एस आई से 10% अधिक होती है तो 110 होता है और बी 100 होता है। अंतर 10 100 यानी 110 होता है। इसलिए हमें भाजक में अधिक संख्या लेनी होगी ताकि 10 से 110 को 100 में ले जाया जा सके। इस तरह जवाब।